जय हिंद साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सबों का bada India यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अस्थमा के विषय में, क्योंकि जैसे ही सर्दी का मौसम आता है अस्थमा के मरीजों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ऐसे में उन्हें कौन-कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए जिससे वे सर्दी के मौसम में भी हेल्दी अपने आप को बेहतर रख पाएंगे। प्यारे साथियों, ये वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। आपके घर में या फिर आपके परिवार में या आपके आस पड़ोस में कोई भी व्यक्ति अस्थमा से पीड़ित हो तो ऐसे व्यक्ति को ये वीडियो शेयर अवश्य कीजिएगा, क्योंकि आपका एक शेयर किसी को स्वस्थ बनाने में मददगार साबित हो सकता है। प्यारे साथियों, ये वीडियो पूरी तरह से ayurved से जुड़ा हुआ है। वैसे तो सर्दियों का मौसम काफी लोगों को अच्छा लगता है, लेकिन कुछ लोगों के लिए यह आफत बनकर आती है। खास तौर पर अस्थमा के मरीजों के लिए यह मौसम काफी तकलीफ देने वाला होता है। दरअसल अस्थमा के मरीजों के वायु मार्ग में पहले से ही सूजन होती है, जो सर्दियों के मौसम में और भी बढ़ जाता है, जिससे उनकी परेशानी बढ़ने लगती है, उन्हें सांस लेने में परेशानी होने लगती है। ऐसे में अस्थमा के मरीजों को काफी ज्यादा सतर्क रहने की आवश्यकता होती है। आइए इस वीडियो के माध्यम से जानें कि कौन-कौन सी सतर्कता, कौन-कौन सी सावधानियां अस्थमा के मरीजों को आराम पहुंचाएगा। सबसे पहले नंबर पर है, ज्यादा से ज्यादा घर के अंदर रहें। अगर आवश्यक न हो तो घर के बाहर न निकलें। कोशिश करें कि घर के अंदर ही रहें। अस्थमा के मरीज सर्दियों में ज्यादा से ज्यादा घर के अंदर रहेंगे तो ज्यादा स्वस्थ रह पाएंगे। हालांकि अगर आप किसी काम से बाहर जा भी रहे हैं तो मास्क जरूर पहनें। सड़क पर उड़ रहे धूलकण की वजह से सांस लेने में परेशानी हो सकती है। अगर आप मास्क पहनेंगे तो आपको और भी कई तरह की परेशानियां नहीं जकड़ पाएंगी और अस्थमा में आपको राहत तो मिलेगी ही। अगली सावधानी बरतनी है कि पानी की कमी अपने शरीर में न होने दें। अक्सर लोग सर्दियों में पानी कम पीने लगते हैं, लेकिन अन्य की अपेक्षा अस्थमा के मरीजों के लिए यह खतरनाक साबित हो सकता है। पर्याप्त मात्रा में पानी पीने से फेफड़ों में बलगम पतला हो जाता है, जिससे यह आसानी से शरीर से बाहर निकल जाता है। दरअसल बलगम अस्थमा के मरीजों की सांस संबंधी दिक्कतें बढ़ा देती है, इसलिए अगर आप प्रॉपर मात्रा में पानी पीते हैं तो आपको काफी राहत मिलेगी। और कोशिश करेंगे कि जब भी पानी पिएं आप गर्म पानी का सेवन करें। ठंडे पानी से अस्थमा के मरीजों को बचना चाहिए। अगली सावधानी के रूप में अपने आसपास, अपने घर पर, अपने बिस्तर को पूरी अच्छी तरह से साफ सुथरा रखें। अस्थमा के मरीजों को साफ सफाई का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए।
घर को साफ सुथरा रखने के अलावा जहां आप सोते हैं वहां की चादर और कंबल, साथ में तकिया हर हफ्ते गर्म पानी के माध्यम से सफाई जरूर करें, क्योंकि गंदगी से एलर्जी की समस्या हो सकती है और ऐसे में अस्थमा की दिक्कतें बढ़ सकती है, तो साफ सफाई बेहद आवश्यक है। कुछ लोगों को ये आदत होती है कि तंबाकू या धूम्रपान का वे सेवन करते हैं, लेकिन उन्हें बता दें कि अगर आप अस्थमा से पीड़ित हैं और आप सर्दी के मौसम में तंबाकू या फिर धूम्रपान का सेवन करते हैं तो आपकी परेशानियां बढ़ सकती है। आपको बता दें कि अस्थमा के मरीजों को तंबाकू या धूम्रपान का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये न सिर्फ अस्थमा की दिक्कतें बढ़ाएंगे बल्कि अन्य बीमारियों को भी आपके शरीर में जन्म दे सकते हैं। अस्थमा के मरीजों के लिए यह काफी जरूरी है कि वो अपने हाथ समय-समय पर धोते रहें, ताकि उसके जरिए कोई भी वायरस शरीर में प्रवेश न कर पाए और अस्थमा की परेशानी बढ़ ना सके। आइए अब बात कर लेते हैं कि अस्थमा के मरीजों को क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। अगर आप चावल खाने के शौकीन हैं तो ऐसे में आपको ब्राउन राइस का सेवन करना चाहिए और गर्म-गर्म भोजन का ही प्रयोग करना चाहिए। इसके साथ आप दाल का प्रयोग कर सकते हैं, हरी पत्तीदार सब्जियों का प्रयोग कर सकते हैं, कफ को पतला करने वाली सब्जियों का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे सफेद और लाल मूली, कद्दू, ब्रोकली और रतालू जैसी सब्जियों का सेवन करना आपके लिए बेहद अच्छा माना जाता है। लेकिन आपको बचाव के रूप में सफेद चावल, पास्ता, चीज, मक्खन, दूध और शक्कर शरीर में जाकर कफ में परिवर्तित हो सकता है, इसलिए आपको ऐसी चीजों से परहेज करना चाहिए। ऐसे में तीखी और कड़वी सब्जियां जैसे सफेद मूली, लाल मूली, अदरक, हरी प्याज, करेला आदि कफ को गलाने का काम करते हैं, तो आपको इन सब्जियों का सेवन खूब करना चाहिए। अगर आप अपने फेफड़ों और शरीर से अतिरिक्त म्यूकस यानी कफ को कम करने की कोशिश कर रहे हैं तो कड़वी सब्जियों के साथ मीठी सब्जियों का सेवन जरूर करें। इसके साथ ही अस्थमा के मरीजों को सेब का प्रयोग करना चाहिए, यानी एप्पल खाना चाहिए। विटामिन सी युक्त फूड्स का प्रयोग करना चाहिए। अस्थमा के मरीजों को परहेज के रूप में कुछ ऐसे भोजन हैं जिनका प्रयोग उन्हें नहीं करना चाहिए, जैसे अंडे, खट्टे फल, गेहूं, सोया और इससे बने पदार्थ अस्थमा रोगियों के लिए परेशानी का सबब बन सकते हैं। अस्थमा रोगियों को अपने आहार से इन खाद्य पदार्थों को बिल्कुल हटा ही देना चाहिए। कई लोगों के लिए खट्टे फल और अंडे फायदेमंद हो सकते हैं, लेकिन कई मरीजों में इन खाद्य पदार्थों से समस्याएं उत्पन्न होने लगती है, इसलिए बचाव आवश्यक है, सावधानी जरूरी है।
कुछ लोगों को केला, पपीता, चावल, चीनी और दही से भी अस्थमा उभर जाता है। इसके अलावा तले हुए खाद्य पदार्थों से भी दूरी बनाकर रखना चाहिए। अस्थमा के मरीजों को मूंगफली खाने से भी परहेज करना चाहिए। अधिक नमक का सेवन करना भी सही नहीं होता है। साथ ही जंक फूड और डिब्बाबंद भोजन, बासी व ठंडा खाना, मक्खन इत्यादि भी परेशानी को बढ़ावा दे सकते हैं। इसलिए आवश्यक है कि आप परहेज के साथ ही अपनी दिनचर्या को शुरू करें। खाली पैर न चलें। साथियों, ये वीडियो जानकारी के पर्पज से बनाई गई है। किसी भी प्रकार के बीमारी से पीड़ित होने पर अपने डॉक्टर या फूड विशेषज्ञ से सलाह अवश्य ले लें। अगर यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो दोस्तों के साथ शेयर भी करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कोई सवाल सुझाव आपके पास हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए दिल की गहराई से बेहद धन्यवाद।